आज हम बात करने वाले हैं कि अगर Whatsapp Par Status Nahi Lag Raha Hai तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम Whatsapp पर स्टेटस अपलोड कर रहे हैं, बट हमें इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है, could not send. तो यहाँ पर हो सकता है आपको कोई और प्रॉब्लम आ रही होगी व्हाट्सएप स्टेटस को लगाने में, तो कैसे आप ठीक कर सकते हैं आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में आप सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद एक ऑप्शन आपको नीचे स्क्रॉल करके मिलेगा ऐप्स के नाम से। ऐप्स पर क्लिक करके मैनेज ऐप्स पर क्लिक करके आपको यहाँ पर सारे एप्लीकेशन शो हो जाएंगे आपके फ़ोन के। तो अब नीचे स्क्रॉल करके आप यहाँ पर व्हाट्सअप देख सकते हैं, इस टाइप से आपको मिलेगा। तो व्हाट्सअप पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके ओके करिए। उसके बाद स्टोरेज ऑप्शन पर जाइए, यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके एक ऑप्शन आएगा क्लियर कैचे, तो इस पर आप क्लिक करिए और ओके कर दीजिए। अगर आप डेटा क्लियर कर देंगे यानी कि क्लियर ऑल डेटा करते हैं तो आपकी आईडी लॉग आउट हो जाएगी। तो व्हाट्सएप में आपको फिर से अपना नंबर ओटीपी एंटर करना होगा तो आप लॉगिन कर पाएंगे। तो क्लियर डेटा आप ना करिए तो सही रहेगा। तो बैक आइए, उसके बाद ऐप परमिशन पर क्लिक करके सारी परमिशंस को आपको अलाउ कर देना होगा, यानी कि सब परमिशन पर क्लिक करके इस टाइप से सारी परमिशंस को अलाउ करेंगे। और आप देख सकते हैं अब हमने अपने फ़ोन में व्हाट्सएप के लिए सारी परमिशंस को चालू कर दिया है। अब उसके बाद आप बैक आ जाइए। सिंपली बैक आने के बाद आपको अपने फ़ोन में एक बार एयरप्लेन मोड यानी कि फ्लाइट मोड को चालू करना है। फ्लाइट मोड को चालू करने के बाद आप बंद कर सकते हैं, यानी कि बंद कर दीजिए। अब इसे बंद करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा SIM card and mobile network, इस पर आप क्लिक करिए। जिस सिम का आप नेट यूज़ करते हैं उस सिम पर आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन यहाँ पर आएगा एक्सेस पॉइंट नेम्स, इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद नीचे रीसेट पर क्लिक करिए। अब उसके बाद आपको शो होगा आपकी सेटिंग्स यानी कि एपीएन सेटिंग्स रीसेट हो चुकी है। उसके बाद आप बैक आ सकते हैं। अब आपको अपने फ़ोन को बंद करके चालू करना है यानी कि रीस्टार्ट करना है। तो हम अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेते हैं। अब फ़ोन को रीस्टार्ट करने के बाद आप चेक कर सकते हैं आपका जो व्हाट्सअप स्टेटस होगा वो अपलोड हो जाएगा, या फिर आप इसे डिलीट करके फिर से अपलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।